शिव का सम्रंड करो पूर्णिमा के दिन चावल का एक आखा दाना आखा दाना जानते हो पूरा खंडी चावल नहीं कितना चावल एक दाना चावल शंकर वगवान के शिविलिंग पर समर्पित करिये एक बेलपत्र जिसका डंडी का मुख अपनी ओर हो जहां से चावल कामना करकर रख दीजिये और चंद्रमोली भगवान का इस्मरन करिए कौन से भगवान शंकर भगवान का सरवस्रिष्ट सुन्दर नाम है चंद्रमोली पर पात्र समर्पित करकर शिवजी पर एक लोटा पानी एक जल पात्र समर्पित करो कलस से जल चड़ा दीजिए नैनों में वो जल लगा कर अपनी कामना करकर वापिस घर को आईए आगली पूर्णिमा आएगी जो कामना करी है मेरा चंद्रमोली भोले नातों से पूनक करे ही दे आप सभी को सुन्दर पूर्णिमा की बहुत बहुत बढ़ाई हो बाबा विश्वनात की कृपा आप पर सदा बनी रहे आ गया शूर्णिमा की रातरी बड़े से बड़ी बिमारियां, बड़े से बड़े रोग, बड़े से बड़े बड़े कश्ट इस कुनिमा की रातरी को छूट जाते हैं दमे की बिमारी, स्वास की बिमारी, आनिंद्रा की बिमारी, रातरी को जगना ये सारी बिमारिया पुर्णिमा की रात्री को अगर व्यक्ति अपने जीवन को सुक में बनाए अपने जीवन को आनंद में बनाए तो सब छूप सब कुर्णिमा की रात्री को पीपल के पत्ते पाँच लेकर उसके उपर खीर डाल कर रात्री को खा लेने से महाराच दबे की बिमारी स्वास की बिमारी रुख जाती है वो बिमारी बढ़ती नहीं है उसे कश्ट नहीं होता है जिन बच्चों के नेत्र कमजोर होते हैं, रोशनी कमजोर होती है, पुनिमा के दिन रात्तरी को बारा बजे भगवान चंदर देव का दर्शन कराईए, आज से साथ मिनित तक नयन मिला चंदर देव के साथ, और बाद में एक पिपल के पत्ते पर खीर जो चंदर के नीचे र करती है, निंदर अच्छी आती है, आनंदित होता है, महाराज, जिस व्यक्ति के शरीर में गाट पड़ जाती हो, शरीर काला पड़ जाता हो, चट्टे पड़ जाते हो, या दात खाज खुजली हो जाता हो, उसके लिए भी शुनिमा की रात्तरी को, बारा बजे महाराज भ करीर में, गाए के घी के साथ में, जहां जहां जगा पर चट्टे हैं, गाट है, वहां लगाया जाता है उसको, पाच या साथ दिन लगाईए, उसके बाद में रोज परती दिन लगाने के आदे घंटे वाद इसनान कर लीजिए, आराम लगना प्राराम हो जाता है, पूजन करेगा, इस्तमन करेगा, उसके सारे दुख दरिद्र दूर हो जाएंगा, गात्तरी को आप बड़े प्रेम से खीर बनाओ, चंदर देव की साक्षी में रखो, भोग लगाओ भदवान श्रीहरी को, बन सके अगर लच्छमी की कमी है, लच्छमी नहीं आ रही है, व लच्छमी जी की मूर्ति रखना, लच्छमी जी की मूर्ति नहीं हो तो चान्दी का सिक्ता रखना, उसके सम्वोक में आप 21 दीपक 21 घी के लंबी पाति के जला देना, माराओ एक एक कमल गठा उस 31 दीय के अंदर डाल देना, और लच्मी जी का पूजन करना, लच्मी जी का इस्मर्ण करना, खीर का भोग लगाना, पान के पत्ते पर खीर रखना, पांच पत्ते पर खीर का भोग लगाना, और माता लच्मी से बिंती करना, सुबह रे चार बजे तक वो रखे रहें देना, सुबह चार बजे वो उठान लच्मी को वापिस तिजोरी में या सिक्का हो तो उसको अलमारी में रख देना जो खीर मनी है उपरशाद के रूप में सुभा आड़ बजे दस बजे नो बजे जब खाना हो फ्रेम से पाना माता जो दिये लगाएं वो धंडे हो गए होंगे उनको रखे रहें देना बाद में काम आते रहेंगे या दिये भी सर्जन करना हो तो आपकी मर्जी है पर वो मट्टी के दिये लगेंगे आटे के दिये नहीं लगेंगे मट्टी के दीप लगाना है आपको 31 घी के दिये लगाना है लचमी जी का पूजन करो कंकूच, आवल, हल्दी, मोली से सब तरह से पुर्णीमा की रत्री को सुख मिलेगा, अनन्द मिलेगा, लचमी की वृद्धी होगी, कारिसिद्धी होगी दूसरा क्रम, पुर्णीमा के दिन, आप शाम को प्रदोष काल के समय, साड़े चार वजे से छे वजे के बीच में, एक लोटा पानी, उसमें पांच बेल पत रखकर, एक कमल गट्टा डालकर, भगवान चंदरेश्वर महादेव के नाम से, भगवान शंकर को चड़ा दीजि पुर्णीमा की रातरी को और कार्तिक पुर्णीमा की रातरी को गर्ववती नारी अपनी नाभी पर यदि चंदर की दरश्टी पढ़वा लेती है, तो बच्चा विकलांग वेदा नहीं होता है, गर्व से जो बालक होगा, सरिष्टों का विदवान होगा, चतूर होगा, ये चंदर की किर्णे जब समुद्र में उच्छा ला सकती है, तापके जीवन में भी तरक्की ला सकती है, उच्छा ला सकती है, अगर आप शंकर भगवान को एक लोटा पानी अगर शिव को समर्पित कर रहे हो, सुएत पुष्प को रख कर, शंकर जी के ऊपर सफित फूल को चड़ा कर अगर ये लोटा जलवी एक लिए पात्र जलवी शंकर को समर्पित कर रहे हो, तो ये लच्छमी के लिए ही तो कर रहे हो, और कौन सी लच्छमी, पूर्ण लच्छमी, पूर्ण लच्छमी, मता पारवती जी ने लच्छमी जी को देखा और स्वर्सती को क्या हुआ क्या है इसा जो तुम दोनों आज मेरे पास में आई है क्या हुआ पार्वती जी कुछ बोल थी शिव जी का ध्यान माता सरसती की और लच्मी की और गया और भगवान संकर जान गए कि आज भगवान नरहन ने लच्मी जी को अपूर्ण कहा है अब देखे माता पार्वती क्या कर सकती है इसको पूर्ण बनाने के लिए करेगी क्या पूर्ण के दिया तो क्या सोचना उसके लिए इसको मैं अभी पूर्ण बना देती माता जगजनी पारवती ने गोदी में विराजवान गणे जी को उठाया और उठाकर लचमी जी की गोद में दे दिया ले लचमी आज से तो पूर्ण हो गई पूर्णिमा के बिरत में किताब पड़ी होगी पूर्णिमा की या अपने बिरत किया होगा या पूर्णिमा cen कों से भगवान की होती है 16 पून्हिमा सबस्क्राइब है शक्रीynn-व्रेम्राइब हीघ्व पूजन spiritually वहींशुआ अच्रोटी के पूजन करेंगें। शंकर गरश्मरन किया है। किसकी पूजन होती है शिव पार्वती को पूजन क्यों करा जाता है पूनिमा के ब्रत में क्योंकि शिव और माता पार्वती ही केवल एक ऐसे हैं जिनोंने अपून लच्मी को भी पून बना दिया था किसको पून बनाया है लच्मी शरत पूनिमा के दिन अगर आप शंकर भगवान को एक लोटा पानी अगर शिव को समर्पित कर रहे हो स्वेत पुष्प को रख कर शंकर जी के ऊपर सफेद फूल को चड़ा कर अगर एक लोटा जल्वी एक पात्र जल्वी शंकर को समर्पित कर रहे हो तो यह लख्षमी के लिए ही तो कर रहे हो और कौन सी लख्षमी पूर्ण लख्षमी पूर्ण लख्षमी